स्वागत हकीम साब धन्यवाद हकीम साब अगर हम बात करें रोग प्रतिरोधक शमता को लेके हम देख रहे हैं कि मार्किट में तो बहुत सारी दवाईयां उपलब्ध हो चुकी हैं लेकिन उसके बाद जूद भी व्यक्ति चाहता है कि कोई उसे ऐसी सटीक दवाई मिल जाए या फिर उसे ऐसा घरेलू नुसका मिल जाए या फिर वो युनानी दवा ऐसी जान ले जिससे कि वो अपने औरा की तरफ यानि अपने पूरे शरीर को सुरक्षित रख सके क्योंकि हम भी जानते हैं दर्शक भी भली भाती जानते हैं कि अगर हमारी इम्यूनिटी बहतर रह प्लते गी तो कोई भी रोग या कोई भी महामारी संक्रमन हमें छुटक नहीं पाएगी और देखिए शेल जा मुझे कुछ शेर याद आ रहे हैं पूछते क्या हो मेरे हाले परिशा का मिजज गर्दिशे वक्त बदल देता है इंसा का मिजज गर्दिशे वक्त बदल देता है इंसा का मिजज और आप नावाकिफ गम है ना समझ पाएंगे आप नावाकिफ गम है ना समझ पाएंगे एक परिशा ही समझता है परिशा का मिजज इस वक्त पूरी दुनिया में इम्यूनिटी की ज़रुत है जैसा कि आपने कहा और Immunity पर मैं कई दशक से बात कर रहा हूं क्यूंकि Immunity को मैं जानता हूं और Юनानी Immunity के लिए बहुत जरूरी दवाएं भी और घरेली नुसके भी बताता है Immunity के बगार आदमी की जिन्दगी एक दीमक लगी हुई दरोदे की तरह हैं कि वो कभी भी गर जाए इम्निटी के आज सब को जरूरत है इम्निटी के लिए मैं एक घरेली नो उसका अक्सर बताता हूँ और एक दवा भी और लोगों से कहता हूँ कि आप अगर इस लायक नहीं है कि वो दवा खा सके तो आप एक रोटी कम खा लीजे और एक इम्निटी की खुराग जरूर अपने को और अपनों को अपने बच्चों को अपने बड़ों को अपने बज़र्णों को अपने सब घर्वालों को जरूर खिलाए घरेली नुसका इस तौर पर है के लिसोडा, अलसी, उन्नाव, सौसो गिराम, और हमारे किचन में पीपलें होती हैं, गरम मसालों में, वो तीस गिराम, पाउडर बनाएं और एक चम्मच, रोजाना, खाली पेट, निहार मूँ, गरम पानी से लिया करें, यह इम्मुनिटी बूस्टर है, और कुछ लोग इस समझते हैं, मेरे बताय हुए नस्वा को, तो माजून आर केर, जिसमें भी इम्मुनिटी कमी हो, जरूर खाएं, अच्छे हालात हैं तो दो वक्त, और खराब हालात हैं तो एक वक्त, एक रोटी कम खाएं लेकिन इम्मुनिटी की कमी नहोने दे, क्योंकि इस वक्त, विकास है हमारा जिन्दा बच जाना हम ये समझते हैं कि हमें कुछ नहीं होगा लेकिन हमें ही होता है जो लोग इस अकड़ में रहते हैं कि कोई वाइरस नहीं है हिंदुस्तान का माहूल है कोई वाइरस नहीं है वाइरस है पूरी दुनिया में है हिंदुस्तान में सबसे ज़्याद खुद रखनी होगी लेकिन हम सिर्फ एक माध्यम हैं बताने के लिए कि कौन सी वो immunity की दवाई है युनानी या फिर वो कौन से नुस्के हैं जिससे कि आप अपनी रोग प्रतिरोधक शम्ता को अच्छा कर सकते हैं बहतर कर सकते हैं और अगर आप बहतर करेंगे तो इसका लाब आप लोग ही उठा सकते हैं क्योंकि फिर आपको ना तो कोई रोग हो पाएगा ना कोई संक्रमर महामारी आपको छू तक नहीं पाएगी बाकी दर्श को लाइब कारक्रम है रोग संबंदी आप लोग कोई भी नुसके जानना चाहते हैं तो लाइब अपना कीमती वक्त निकालके हकीम साब आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं बस आप लोगों को फोन उठाना है नंबर्स पे कॉल करना है जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्र मुझे पूछना है कि हमारे पूरे गर्में खुली बहुत हो रही है और खुली डाथ बहुत हैं और फुरी डाथ बहुत हैं और अब उसके बाद घ्ट का यापकी प्र इसका है उम्र क्या आपकी मेरी उमर है सब सोलने साथ ठीक और इत्ती कम उमर में इत्ती तकलीफ है हाँ देखिए बड़ा अच्छा नस्खा है अगर आप इस्तमाल करें तो और ये सारी समस्याओं का अच्छा निजात का कारण हो सकता है देखिए एक तो रोजाना आधी चुटकी जित चुटकी है आधी चुटकी खाने का सोडा पानी मिला कर पी लिया करें एक बार और एक बार आपको लेना है एक नारियल पानी खरीदना है उसमें आधा गिराम गौन मौरिंगा मिला के गौन मौरिंगा असली चाहिए और एक बार ये पी लिया करिए सुबा में सोडा पीए तो शाम में य पी लीजे और आप बहुत ख्यार लखिए अपना ये रोग बहुत बढ़ भी सकता है जल से इसे शुरू करके दो तीन महीने आप लेंगे तो आपको फाइदा मुम्किन है जी दिली से हमारे साथ नैना देवी जी स्वागत है आपका ना पर शाय देवी जी नेनी देवी जी सवाल करें अपना हतीन साब से बात कन्नी में कल भी तॉन करा था तो उन्हें कंप्नी और उसे बात हुए दव्ट कुताब को जी बताइए मैं सुन रहा हूं मुर्ग नेनी देवी बताईए क्या बता रहे है? सर मेरे जरद है सर जोड़ जोड में नस में 45 साल होगी तो मैंने बहुत दवाई ले ली तो मेरे फाइदा नहीं पड़ रहा है आयू कितनी है आपकी आयू कितनी है और क्या ब्रोग है आई मेरी सार्थ उपरी ए तेरे सट तौशट ए ठीक ठीक और तो कुछ नहीं कहना ना आप गटियवाई बताते हैं डॉक्टर साब मेरे जो भी दोक्टर के दावाली बजाती हूं डगटियवाई बताते हैं तीक ठीक कंदों में अंग्री इनमें पैर की अंग्री तर्वा गुड़ने जा अपके पास कॉपी पैन है मर्ग नहीं देवी आपके पास कॉपी पैन है लिख लीजे अभी बुला के लाएगा तो जब तक तो हमारा टाइम ही निकल जाएगा इसमें हमें दो मिनट से जादा नहीं बात करने की इजाज़त नहीं किसी भी मरीज से तो आप समझ लीजे इतने नुस्खा और याद कर लीजे और बुला के रखा करिए घेर पर से आदमी को बुला के रखा करिए और मैं बताने जा रहा हूं स्कामवान इलाज है और वो यह है कि अलसी समझते हैं ना आप 64 एर्स के हैं आप नेनी देवी अलसी ले लिए चार पांच सो गिराम हलका सा भून के और उसका पाउडर बना के रख लीजे भूना है हलका सा बहुत ज्यादा नहीं और इसको पाउडर बना के रखिए और सियाह कहते हैं हम लोग इसे काला गौन भी कह सकते हैं यह काला गौन आप बस 200 गिराम 300 गिराम खरीद लीजे और इसमें यह डॉव मैटेरिल लेना मतलब पिसा पिसाया नहीं लेना है और इसको जो अलसी का पाउडर आपने बनाया ऐसी इसको भी पाउडर अलग से बना के रखें इसमें मिलाएं नहीं और एक चमच अलसी लें और यह दो चुटकी में जितना यह गौन सिया आता है काला गौन इसमें मिलाके रोजाना दो टाइम खाना है सुबह नास्टे के पश्चाहत और रातों खाने की पश्चाहत पानी से बगएर चरबी के दूर से या रही आपका नमसे रख्टर साथ जी नमसकार बताइए अधावच साथ और डौटर ना बताया है तो डौक्तर रिकार की तो आई-कोर आया बुकर में और बिंत्रा सूकी थाहरण हो गई है ऐसा बोला और वैट-लोट पर जारा रहा ए दिन बएस नवचाहत आई पाई-बंशे आ पिटाफ़ पांगे है ठीक है आँ देखिए एक बड़ा अच्छा नस्खा है और मेरे जहां तक पहुंच है जहां तक मेरी बात पहुंचती है करोडों लोगों तक जिसने भी इस पर अमल किया उसका थायराइट को फाइदा अमकिन हुआ और वो बहुत आसान नस्खा है आप बना लें खुद इस्तमाल करें और फाइदा उठाएं थायराइट के मरीज़ बहुत है इतने हैं कि जतने डायबिटीस के मरीज़ है इतने ही थायराइट के भी मरीज़ होने लगे हैं महिलाओं को ज्यादा ये रोग है तो और से सुने लिक ले आपको मर्ज नहीं भी हो त के धनिया 300 ग्राम धनिया 300 ग्राम आवला 100 ग्राम और मेथी 100 ग्राम यह तीनों चीज़े ले और एक आता है गॉण मौरिंगा सफेद वाला लेना असली बिलकुल असली मिल गया तो आपका काम समझ लीज़े हो गया इसको भी पौडर बना ले साथ में घर में पौडर बनाएं सब रो मैटेरियल लाना कुछ भी पिसा पिसा है नहीं लेना और जो गोली खाते हैं उखाते रही उसके साथ ही एक चमच इसका पौडर खाके पानी पी लिया करिए ज्यादा है तो सुबह और शाम भी ले सकते हैं और आप देखेंगे के हर बहीने आपका थाराइट जो रिपोर्ट आप कराएंगे पुरानी रिपोर्ट र किये नहीं रिपोर्ट से उसको मिलाई है आप देखेंगे रोज ह ओंप्रकास यह हमारे साथ स्वागत है आपका जी बताईए सवाल करी अप्ना इंद्र कि दिक्कत कम आती है ज्यादा आती है थीAmर्ट यह नहीं देटाओ पाजा मिजी झी ठीक है ठीक है और क्या सवाल है आपके और कुछ कहना है ठीक है ठीक है और कुछ कहना है गुटनों में ठीक है जो देखिए दो दवाएं बता रहा हूं आपको मिल जाए असली असली मिलना बहुत जरूरी है तो दोनों में फाइदा मुम्किन है देखिए जो नीद नहीं आती है आपको तो अलोवीरा का सिर्का अलोवीरा का जूस सब जानते अलोवीरा का सिर्का तीन चम्मच चार चम्मच एक गिलास पानी में मिलाकर पीएंगे आदा घंटे बाद आप मुझे इस वक्त अकेला छोड़ दो और ऐसी नीद आया करेगी और वो पांच एमजी दस एमजी जो भी गोली खाते वो आसाने शूट जाएगी आपको नीद तो देगी सुकून बहुत देगी दिमाग में जो कुछ बादरेशन इधर की टेंशन इधर की टेंशन वो स लिए आपको जड़ा टाइम लगएगा एक गौन आता है गौन सियाह कहते है सियाह यानि काला गौन ये काला गौन कड़वा बहुत होता है और ब्राउन कलर का होता है लेकिन इसे कहते हैं गौन सियाह सो दो सो गिराम खरीद लीजे आदा गिराम सुबा आदा गिराम शौन खाने के बाद खाया करें, बगएर चरबी के दूस से, पानी से, या रईस है तो जूस से, और ये सो दो सो ग्राम खतम होते होते, आपकी तकलीफ का खतम होना मुम्किन है, जी, अगली कॉलर है, हरीद्वार से, नेहा त्यागी है हमारे साथ, स्वागत है आपका नेहा जी, हल चलिए लगता है श्वाइद आपसे हमारा कॉन्टेक टूट गया, कोई बात निक बफिर से कॉन्टेक करने का प्रियास किजिगा, कारेक्रम में कॉल नहीं लग पाता है, तो आप हेलप लाइन नमबर पे कॉन्टेक कर सकते हैं, 24 आर्स कभी भी दर्ष को, देखे लाइफ क के सहारे क्योंकि इतने बड़े-बड़े रोग हो गए थे, लेकिन हर बात जब उन्होंने फॉलो की, हर बात का उन्होंने ख्याल रखा, और जो भी बाते यहां पे हकीम सहाब उनको बताते थे, कैसे उनको नुसको का सेवन करना है, कैसे बनाना है, और कौन-कौन से होना है लाइब कारेक्रम में हकीम साहब से सिर्फ आप लोगों को नुस्के जानने हैं तो पोल उठाइए नमबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने लगतार दिखाये जा रही है